हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। आज की जो हमारी क्लास है उसके अंदर हम जीके और जीएस के मिक्स प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। सभी प्रश्न मैंने यहाँ पर सेलेक्टेड लिए हैं और आपके आर्मी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही यहाँ पर ऐड किए हैं। Every single question is most important for your exam. सभी को अपना कंप्लीट टेस्ट लगाना है। मैं उम्मीद करूँगा सेशन आपको हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे प्रश्नों की संख्या 25 है। टारगेट मैं आपको दे रहा हूँ आज 22 क्वेश्चन राइट करने का। सभी प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। 22 क्वेश्चन आपके कम से कम ठीक होने चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर देंगे। अकबर ने इबादत खाने की स्थापना कब की थी? ऑप्शन आपके सामने है। अगर आपको किसी भी प्रश्न का आंसर देने के लिए ज़्यादा समय चाहिए तो आप सेशन को रोकिएगा और इन 25 प्रश्नों के बाद आपको एक प्रश्न होमवर्क का भी मिलेगा, होमवर्क भी लेकर जाइएगा। चलिए आंसर दीजिए। When did Akbar established the Ibadat Khana? Right answer option D रहेगा। आंसर मेरे से पहले देंगे। 1575 में अकबर ने इबादत खाने की स्थापना की थी। अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है तो आपका आंसर राइट है। चलिए सेकंड नंबर क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर है। आकार के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? Which is the second largest planet by size? Option है बृहस्पति, पृथ्वी, मंगल या फिर शनि। तो देखिए सबसे बड़ा जो प्लेनेट है, सबसे बड़ा ग्रह है वो कौन सा है? बृहस्पति है। क्लियर? हमको बोला है दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है आकार के अनुसार, तो दूसरे नंबर पे आता है आपका शनि। ऑप्शन आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है उनका आंसर राइट है। चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिएगा, सामने स्क्रीन पर है। सर्वाधिक लवणता वाली वान झील डैश में स्थित है। Super important. Australia, तुर्की, Vietnam, Norway. One lake with the highest salinity dash is located in. सही जवाब ऑप्शन बी जो आंसर दे रहे हैं तुर्की, उनका आंसर राइट है। आंसर मैच करिए। सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है। चलिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, सामने स्क्रीन पर है। किस नदी को काली गंगा भी कहा जाता है? Which river is also known as Kali Ganga? Option देखिए, गंडक नदी, चंबल नदी, शारदा नदी या फिर माही नदी।
क्या आंसर करोगे? सभी को यहाँ पे ऑप्शन सी को आंसर देना है। शारदा नदी को काली गंगा भी कहते हैं। जो विद्यार्थी ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं वो राइट हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर, किसे संविधान की कुंजी कहा जाता है? Who is called the key to the constitution? Option Hindi में है, मैं बोल दूंगा। प्रस्तावना, अधिकार परीक्षालेख, संवैधानिक उपचारों का अधिकार या फिर मौलिक कर्तव्य। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर रहेगा, प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन ध्यान दीजिए, आपको मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन और होमवर्क का दे रहा हूँ, मेरे माइंड में आया है। देखिए, ये तो है संविधान की कुंजी। अगर मैं आपको बोलूं कि संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है, प्रश्न बनता है ये भी, संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। क्लियर है? चलिए सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर, दल बदल संविधान की किस अनुसूची में वर्णित है? ऑप्शन है बारहवीं अनुसूची, नौवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची या फिर दसवीं अनुसूची। आंसर दीजिए जल्दी से। तो देखिए, बावनवा संविधान संशोधन 1985 में हुआ था। क्लियर? अब देखिए, जो दल बदल है ये आपकी दसवीं अनुसूची में वर्णित है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। बावनवा संविधान संशोधन 1985, दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून का वर्णन किया गया है। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर, पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक क्या है? What is the SI unit of surface tension? Option screen पे हैं, न्यूटन प्रति मीटर, न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, न्यूटन मीटर या इनमें से कोई नहीं। आंसर ऑप्शन ए रहेगा, न्यूटन प्रति मीटर पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक है। एट नंबर क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं हैं? ऑप्शन है कैथोड किरणें, अल्फा किरण, बीटा किरणें या फिर उपरोक्त सभी। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था, ऑप्शन मैंने यहाँ पे नए क्रिएट किए हैं। क्लियर? एग्जाम में भी यही पूछा था, विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं हैं। तो देखिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, विद्युत चुंबकीय तरंगे और अविद्युत चुंबकीय तरंगे, ये आपको पता होने चाहिए कौन सी हैं कौन सी नहीं है। क्वेश्चन बन सकता है और हंड्रेड परसेंट फंसोगे। यहाँ पर तो मैंने उपरोक्त सभी दिया है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। ध्यान रखिएगा, कैथोड किरणें, अल्फा किरणें और बीटा किरणें, ये विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं हैं। क्लियर है सभी को? नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर, परमाणु के केंद्र में स्थित नाभिक में होते हैं? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, दोनों या फिर electron. The nucleus located at the centre of atom consists of. Option C आपका राइट आंसर रहेगा, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में होते हैं जबकि इलेक्ट्रॉन नाभिक के बाहर गति करते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर दीजिए जल्दी से सामने स्क्रीन पर। वह उपकरण जो हवा की शक्ति तथा गति को मापता है क्या कहलाता है? What is the instrument that measures the force and speed of wind called? क्या आंसर करोगे? अल्टीमीटर, एरोमीटर, एनीमोमीटर या फिर बैरोमीटर? सही जवाब ऑप्शन सी रहेगा, एनीमोमीटर। हवा की शक्ति तथा गति को मापने का उपकरण है। अल्टीमीटर आपको पता है, अल्टीमीटर से क्या नापते हैं? ऊंचाई नापते हैं। बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब नापा जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह सामने आंसर दीजिए। पाश्चुरीकरण का सिद्धांत किसने दिया था? Louis Pasteur, John Dunlap, Robert Koch, William Harvey. सही जवाब ऑप्शन ए रहेगा, लुई पास्चर ने पाश्चुरीकरण का सिद्धांत दिया था। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑप्शन है मत्स्य पुराण, विष्णु पुराण, वायु पुराण, Garuda Purana. Correct answer option A रहेगा, मत्स्य पुराण जो है ये सबसे प्राचीन और प्रमाणिक पुराण है। सभी का आंसर करेक्ट होना चाहिए। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, मुझे लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में भी चाहिए, आपका स्कोर आज के टेस्ट में कितना हुआ है। हजरत मोहम्मद साहब का जन्म मक्का में कब हुआ था? When was Hazrat Muhammad Sahab born in Mecca? दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। देखिए पहला प्रश्न तो यहीं पे है, हजरत मोहम्मद साहब का जन्म कहाँ हुआ था? तो मक्का में हुआ था। कब हुआ था? तो 570 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन ए राइट है। इन्हें इस्लाम धर्म का संस्थापक भी बोलते हैं, इस्लाम धर्म के संस्थापक। क्लियर है जी। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए सामने, नेशनल सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की थी? Who founded the National Socialist Party? Karl Marx, Mussolini, Hitler या फिर चार्ल्स प्रथम। आंसर यहाँ पर जिन्होंने ऑप्शन सी को दिया है हिटलर, उनका आंसर करेक्ट है। आंसर मैच करते जाना है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, स्क्रीन पर है आपके। भारत का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? वेरी वेरी स्टैटिक क्वेश्चन है जी। Which was the first newspaper of India? Option बोल रहा हूं, Digdarshan, Hindu Patriot, Bengal Gazette, Kesari.
तो भारत का प्रथम समाचार पत्र था बंगाल गजट। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। देखिए बंगाल गजट की स्थापना जेम्स हिक्की के द्वारा की गई है, ये भी ध्यान रखिएगा, जेम्स हिक्की। क्लियर, 1780 में, ये भी आपको ध्यान रखना है। 16 नंबर क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर, सैयद वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? Very very important. By whom was the Sayyid dynasty founded? Chandradev, Simuka, Vijayalaya, Khizr Khan. Answer match करें। क्या सभी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं? खिज्र खान आपका करेक्ट आंसर है। विजयालय ने क्या किया था? चोल वंश की स्थापना की है, यह भी ध्यान रखिएगा। चोल वंश के संस्थापक विजयालय, सैयद वंश के संस्थापक खिज्र खान। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, बर्फ का गलनांक दाब बढ़ने से, melting point of ice due to increase in pressure. Option आपका यहाँ पे ए करेक्ट आंसर रहेगा, बर्फ का गलनांक दाब बढ़ने से घटता है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे बर्फ पर स्केटिंग करना क्यों आसान होता है? क्योंकि दाब बढ़ने से बर्फ का गलनांक कम हो जाता है। एक और प्रश्न बनता है कि जो बर्फ का पहाड़ है वो ऊपर की पिघलने की बजाय नीचे से पिघलना की शुरू होता है, क्योंकि बर्फ का गलनांक दाब बढ़ने से घटता है। क्लियर। अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर आपके, सबसे कठोर धातु कौन सी है? Which is the hardest metal? Osmium, barium, platinum, cadmium. Option आपका सी करेक्ट आंसर रहेगा, सबसे कठोर धातु है प्लेटिनम। अगर आप ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं आपका राइट है। ऑस्मियम का भी ध्यान रखिएगा, ऑस्मियम सबसे भारी धातु की श्रेणी में आता है। सबसे भारी धातु कौन सी है जी? ऑस्मियम है। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं सामने स्क्रीन पर। वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन कहलाता है। The study of trees and shrubs is called. Option है सिल्वीकल्चर, डेंड्रोलॉजी, एंटोमोलॉजी या फिर एंथोलॉजी। और देखिएगा तीन चार दिन की आपकी पीडीएफ जो है वो रुकी हुई है, हमारे Telegram Channel पे पोस्ट नहीं हुई है। ये तीन चार पीडीएफ और आज की जो हमारी ये क्लास चल रही है इसका भी पीडीएफ मैं आज टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा। चारों की चारों पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगी। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर नहीं आपको लिंक से ज्वाइन हो रहा टेलीग्राम, तो टेलीग्राम पर shubham e classes सर्च करिएगा। तो वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन कहलाता है डेंड्रोलॉजी। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ चलते हैं सामने स्क्रीन पर। मानव में कितने आवश्यक अमीनो एसिड पाए जाते हैं? How many essential amino acid are found in humans?
ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर है। जो ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं ट्वेंटी उनका करेक्ट आंसर है। मानव में आवश्यक बीस अमीनो एसिड तो पाए ही जाते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिए, मैपल लीफ किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? The maple leaf is the national symbol of which country? Canada, Italy, Japan, रूस। और देखिएगा प्रश्नों को पढ़ते ही आपको पता लग रहा है आज मैंने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं सभी के सभी आपके आर्मी के एग्जाम को पॉइंट ऑफ व्यू में रखकर ही लिए हैं। Very very important. Maple leaf Canada का राष्ट्रीय चिन्ह है, ऑप्शन ए राइट आंसर है जी। सभी ने ऑप्शन ए को दिया है। बाईस नंबर क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? I L O, international labour organisation, कहाँ पर है इसका हेडक्वार्टर? तो इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। अब आपसे पूछ सकता है एग्जाम में अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो एक मई को मनाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है साथ में। तेईस नंबर क्वेश्चन सामने बोल रहा हूं आपके, विलायत खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाने में निपुण थे? Vilayat Khan was skilled in playing which instrument? Option है तबला, बांसुरी, सरोद, सितार। सही जवाब ऑप्शन डी रहेगा, विलायत खान सितार बजाने में निपुण थे। जो ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट है। तो चलिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? Where is the Indian Meteorological Institute located? Lucknow में, देहरादून में, नई दिल्ली में, पुणे में। आंसर मैच करिए। ऑप्शन सी को अगर आप सभी आंसर दे रहे हैं नई दिल्ली, तो आपका आंसर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन होमवर्क का है, होमवर्क भी लेकर जाइएगा। पहले इसका आंसर देंगे कि कैलाश सत्यार्थी को दो हज़ार चौदह में किस क्षेत्र के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? For which field was Kailash Satyarthi awarded the Nobel Prize in two thousand twenty, two thousand fourteen? Option आपका बी करेक्ट आंसर है। कैलाश सत्यार्थी को दो हज़ार चौदह में शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया होगा। तो दोस्तों ये थे आपके आज के टॉप 25 जीके एंड जीएस के मिक्स प्रश्न, और सभी प्रश्न सुपर इंपॉर्टेंट थे। बताइएगा इन 25 प्रश्नों में आपका स्कोर कितना हुआ है। ये प्रश्न होमवर्क का है, कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। मूल रूप से आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं थी? Originally how many languages were there in the eighth schedule? बीस, चौदह, बाईस या फिर आठ। आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। एक प्रश्न और पूछा है, संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? संविधान की आत्मा। ये दो प्रश्न मैंने आपसे पूछे हैं, दोनों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और बताइएगा इन 25 प्रश्नों में आज आपका टोटल स्कोर कितना हुआ है। टारगेट मैंने आपको 22 प्रश्न का दिया था। चलिए फिर मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।